Hey, what's up everybody? My name is Karan and uh, welcome back to my channel again. Guys, आज बात करूँगा कुछ सीरियस इश्यूज़ के साथ और कुछ टॉपिक्स के साथ जिसके कारण COMEDK में स्टूडेंट्स को सीट जो कि मिलनी चाहिए थी और जैसा कि एक्सपेक्ट हम लोग कर रहे थे कि CUTOFF इस बार हाई जाएगी और वो नहीं गई है। क्या-क्या कारण है उस पर अपन एक बार डिस्कस करेंगे, क्या इनिशिएटिव आप लोग ले सकते हो और मेरी भी एक रिक्वेस्ट है स्टूडेंट्स से, तो सारी चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ आ, कुछ और चीज़ें भी डिस, डिस्कस करेंगे, जैसे कि सरेंडर सीट्स की डेट जो है, सरेंडर कब तक कर सकते हैं, अपना रिफ़ंड कब तक ले सकते हैं, लास्ट डेट क्या है एक्सेप्टेंस फ्रीज की, और अगर आपको कोई कॉलेजेस मिल गया है तो उसमें किस तरीके से आप लोग रिपोर्टिंग करेंगे, सारी चीज़ों पे डिस्कस करूँगा। तो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले बात करूंगा यार गाइस, उन स्टूडेंट से मेरी रिक्वेस्ट है जिनको ऑलरेडी कॉलेजेस कहीं ना कहीं मिल चुके हैं और वो सिर्फ कॉमेड में रिजेक्ट एंड अपग्रेड पे लगे हुए हैं। गाइस यार मैं आप लोगों को लिटरली बताऊं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं और कुछ कुछ मार्क्स से हर राउंड में रह जा रहे हैं। ऑब्वियसली आप लोगों की आप लोगों के पास आप लोगों के पास और दूसरे कॉलेजेस हैं, तो गाइज़ अगर आप लोगों के पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है तो you guys should go and move into those particular colleges, because COMEDK में जो स्टूडेंट्स हैं वो उनको सीट्स नहीं मिल पा रही है और CUTOFF बहुत ज़्यादा हाई हो गई है। इसका एक कारण ये भी है कि आप लोगों ने सीट्स ब्लॉक करके रखी हुई है। ये जस्ट मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, the decision will be yours, लेकिन यार अगर आप reject and upgrade reject and upgrade करेंगे तो थोड़ा सा आप लोगों को उन स्टूडेंट्स का भी एक बार सोच लेना चाहिए जिनको आपके कारण सीट्स नहीं मिल पा रही है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ मैं स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा, you guys can mail to the COMEDK all about all this thing कि जो स्टूडेंट्स बस हर बार reject and upgrade reject and upgrade कर रहे हैं तो एटलीस्ट, हालांकि होने वाला बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, but it should become into their notice that कि इस तरीके की चीज़ें हो रही हैं और हर साल वैसे होती होंगी होती हैं इस तरीके की चीज़ें, लेकिन इस बार स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है क्योंकि CUTOFF जो है वो बहुत ज़्यादा हाई चली गई है। तो मैं एक बार रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि यार अगर आप लोगों के पास कोई अच्छे ऑप्शंस हैं कॉलेज के तो आप लोग वहां पे मूव कर लें और reject and upgrade reject and upgrade करने की बजाय थोड़ा सा दूसरे स्टूडेंट्स को एक अपॉर्चुनिटी मिल जाए। सो ये मेरी रिक्वेस्ट थी आप लोगों से। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे कहा कि यार भैया आप एक बार बना दो, तो मैंने आप लोगों की रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बना दिया, क्योंकि यार मुझे लगता है कि अगर आप लोगों को प्रॉब्लम आ रही है और I have some medium where I can share this thing and lots of people can hear, obviously आप लोगों के सपोर्ट के कारण, तो इट्स नथिंग बैड और अच्छी चीज़ है, तो मैंने कर दिया है ना, इतना ज़्यादा सोचने की कोई बात नहीं है इसमें। तो अब देखो दूसरी चीज़ों पे चलें अपन थोड़ा सा आगे, तो decision making choice of choice on allotted seats and fee payment, बारह दिसंबर से 20 तारीख तक अगर आप लोगों ने डिसीजन बना लिया है क्या करना है आपने को एक्सेप्ट एंड अपग्रेड या जो भी आपको डिसीजंस आप लोगों को वहाँ पे दिख रहे होंगे, तो वहाँ पे आपको चूज़ करने की जो लास्ट डेट है वो आज है और 20 तारीख आज ही है और 3 बजे तक आप डिसीजन ले सकते हैं। Last date of, of reporting of accept and freeze candidate of round two, जिन भी स्टूडेंट्स ने एक्सेप्ट एंड फ्रीज अब आ, कर लिया है उनके लिए जो लास्ट डेट है रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग करने की, कहाँ रिपोर्टिंग कॉलेज में करने की है ना, COMEDK से अपना कोई वास्ता नहीं है, अपने को कॉलेज मिल गया है और अपन ने एक्सेप्ट एंड फ्रीज कर कॉलेज ले लिया है, तो अब जो भी आप लोगों की रिपोर्टिंग होगी वो अब कॉलेज में होगी। कॉलेज से ही अब आपको सारे पत्रचारिता करने हैं, है ना, वहाँ पे कॉल करो उनको, उनसे चीज़ें समझो, उनको समझाओ कैसे आना है, क्या करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेके आना है। इस पर भी आऊँगा मैं, इस पर एक थोड़ा सा और। और surrender for the candidates who can, और जिनको सरेंडर करना है, जिन बच्चों को रिफंड चाहिए उन बच्चों को 12 बजे से 21 तारीख की 12 बजे से 22 तारीख की 1 बजे तक सरेंडर कर देना है और उनके पैसे उनको वापस रिफंड हो जाएंगे। ये सारी चीज़ें हैं और ये सारा प्रोसेस है, ठीक है। अब मैं अगर बात करूं, देखो इसमें इसमें बहुत सारे बच्चे जैसे आप लोगों ने ये पूछ रहे हैं मुझसे कि एक्सेप्ट एंड फ्रीज हमने जब कर लिया है तो क्या हम लोगों को ऑफलाइन रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी। तो देखो गाइज, मैं आप लोगों को कहूँगा वैसे पॉसिबिलिटी यही है कि ऑफलाइन रिपोर्टिंग ना करनी पड़े, लेकिन आरवी का मैं देख रहा था तो आरवी में जो आरवी का जो मैं देखा था उसमें लिखा था report at information science and engineering department seminar hall at RVC. अब इसमें मुझे थोड़ा सा डाउट है क्योंकि देखो ये 25/11/2020 ये जो नोटिस लगा रखा है उन्होंने 25/11 को लगा रखा था, हालांकि उस समय पैंडमिक की सिचुएशन ही थी, लेकिन मेरे हिसाब से बच्चों ने रिपोर्टिंग ऑनलाइन ही की होगी। तो इसके लिए अपन एक बार और इस पर क्या करो, मंडे को मतलब कल आप लोग कॉल कर लो, जिन बच्चों भी बच्चे आरवी में जा रहे हैं वहाँ पे कॉल कर लो और कॉल करके पता कर लो कि किस तरीके से रिपोर्टिंग वो करना चाह रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं आप लोगों को आगे बात करूं तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, अगर आप लोग, अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे भैया टाइम नहीं है, टाइम नहीं है, तो यार गाइस इसका इसका और कोई दूसरा ऑप्शन मुझे दिख नहीं रहा है। या फिर आप लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं कि जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी आरवी में फर्स्ट राउंड में कॉलेज ले लिया था तो उनसे आप पूछ सकते हो, और अगर वो स्टूडेंट से वीडियो देखते हैं तो देखें let me know in the comment box, तो हम लोगों की काफ़ी हेल्प हो जाएगी कि आप लोगों ने किस तरीके से आरवी के लिए रिपोर्टिंग की थी अगर आपने वो कॉलेज लिया था तो, ठीक है। अब आगे चलते हैं तो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो original admission order issued by COMEDK, original tenth and twelfth marksheet ये लगेगी आपको, आप लोगों को बोर्ड की मार्कशीट लगेगी, और qualified other than P U board Karnataka then they have to compulsory submit original transfer and migration certificate आपको सबमिट करना पड़ेगा। If seat is claimed under the category, उनको कैटेगरी सर्टिफिकेट सबमिट करना पड़ेगा। Photo copy of Aadhaar card, photo copy of PAN card with parents, three attested photo copy documents.
और submit two recent passport size photograph and one stamp size photograph for the students outside India, copy of the passport. अब देखो जो बाहर के हों तो खैर पासपोर्ट ले ही आएंगे, जो इंडिया वाले उनके लिए मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी हैं। सारी चीज़ें साइड में भी लगा दूंगा तो आप लोग वहाँ से भी सारी चीज़ें देख सकते हैं। सो गाइज़ यही सारी चीज़ें थी यार, यही सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाह रहा था। मैं एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूँगा उन स्टूडेंट्स से यार जिनको ऑलरेडी कॉलेजेस मिल गए हैं, तो यार सीट अगर आप लोग छोड़ दोगे तो एटलीस्ट उन स्टूडेंट्स का फ़ायदा हो जाएगा जिनके पास इस साल कोई भी कॉलेज नहीं है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स सिर्फ COMEDK के भरोसे बैठे हुए हैं। अगर आप लोगों के पास अच्छा कॉलेज है तो you can just go for that, और कॉमेड को के कुछ एक बच्चों का ताकि आपको भला हो जाए। हालांकि मैं COMEDK के स्टूडेंट्स को हताश होने की ज़रूरत नहीं है, अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स समझदार हैं जो सरेंडर कर देंगे या जिनको लग जाएगा कि ये मेरे को अच्छा कॉलेज मिल गया है and I am moving on from the COMEDK, तो आप लोगों की एक जो दूसरी लिस्ट है जिसकी मैं कल बात कर रहा था वो लिस्ट भी आ जाएगी। और उस आफ्टर सरेंडरिंग और आफ्टर मतलब आफ्टर डिसीजन मेकिंग जो लिस्ट है उसके में भी बहुत सारी सीट्स पॉसिबिलिटी है कि आप लोगों को खाली मिले। So that's all from my side. My name is Karan. Stay tuned, stay safe, stay fit, stay happy, stay blessed and थोड़ा सा दूसरों के बारे में भी सोचिए गाइस। Bye bye.